तो गाइस अगर मुझे computer में एक dummy folder बनाना है तो मैं कैसे कर सकता हूँ? शिफ्ट कंट्रोल एन करेंगे तो हमारे पास एक न्यू फोल्डर बन जाएगा, जिसे मैं नाम दे दे रहा हूँ। नाम देने के बाद गाइस मुझे क्या करना है, आ, उसकी प्रॉपर्टी को ओपन करना है। तो मैं यहाँ पे प्रॉपर्टी ओपन कर लेता हूँ। तो गाइस प्रॉपर्टी ओपन करने के बाद मुझे कस्टमाइज़ में जाना है। कस्टमाइज़ में जाने पर मुझे यहाँ पे दिखेगा कि choose a file and restore, तो चूज़ अ फाइल में जाना है और मैं यहाँ पे कोई भी फ़ोटो ले लेता हूँ। जैसे कि मैं फ़ोटो एक ले ले रहा हूँ। पिक्चर्स में जाने के बाद फ़ोटो को ओके कर दूँगा और गाइस उसके बाद मैं यहाँ पे अप्लाई कर दूँगा और ओके कर दूँगा। तो कुछ इस तरीके से देखो मेरे पास एक dummy folder बन गया, जिसमें मुझे ऐसा दिख रहा है कि कुछ है, फ़ोटोज़ है, बट अगर मैं उसे ओपन करूँगा तो वो फोल्डर जो है मेरा वो एम्प्टी है, उसमें कुछ भी नहीं है। तो आप ऐसे ही करके कोई भी एक dummy folder बना सकते हैं।